अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी विलेज स्टाइल पाई की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले एकदम होटल स्टाइल में। ये हमारे विलेज की रेसिपी है जो बहुत टेस्टी बनती है, मेरी तो मोस्ट फेवरेट है, बहुत डिलीशियस बनते हैं। तो वही रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, ट्राई ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। पाए बनाने के लिए देखिए हमने दो पाए ले लिए हैं, ये Bade ke Paye हैं तो दो की क्वांटिटी में लिए हैं। अब इसको हमने वॉश कैसे करना है वो देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमने इसमें ऐड करना है नमक। तो यहाँ पर मैं दो टी दो टीस्पून नमक ऐड कर दूंगी। जब हम इस तरह से इसको क्लीन कर कर यानी वॉश कर कर बनाते हैं तो इसमें कोई स्मेल नहीं रहेगी, कैसी किसी भी तरह का इसमें कोई स्मेल वगैरह नहीं आएगा। अब इसमें ऐड कर देना है आधा कप विनेगर, जिस कप से हम चाय पीते हैं वही आधा कप विनेगर ऐड कर दीजिएगा। जो चाउमीन वगैरह में विनेगर यूज़ किया जाता है वही विनेगर हमें इसमें ऐड करना है। अब इसमें ऐड कर देना है हमें पानी। तो यहाँ पर हम इतना पानी ऐड करेंगे जिससे कि पाए डिप हो जाए, पानी का लेवल ऊपर आ जाए। और पानी ऐड करने के बाद इसको हमें 20 से 25 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। इसको इसको थोड़ा सा हम मिक्स कर देंगे। अगर अभी तक आपने INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए हमने इनको 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ दिया था और आप देख सकते हैं पायों का कलर एकदम चेंज हो गया है, वाइटनेस आ गई है पायों पर। इसमें जो भी स्मेल है, ब्लड है, वो निकल चुका है। और अच्छे से हमने इसको नल के नीचे वॉश कर लिया है। बहुत अच्छे से धोइएगा इसको। और वॉश करने के बाद अब इनको करना है हमें बॉयल। तो देखिए बॉयल करने का तरीका बता देते हैं, क्योंकि होटल वाली रेसिपी है, होटल वाले भैया से पूछी हुई है किस तरह से ये बनाई जाती है। अब यहाँ पर हमने एक प्रेशर कुकर लेना है, इसमें हमने पाए ऐड कर देने हैं और इसमें ऐड करना है हमें पानी। तो यहाँ पर मैं चार गिलास पानी ऐड करूँगी, बहुत ज़्यादा हमने इसमें पानी ऐड नहीं करना है। तो चार गिलास आप इसमें पानी ऐड कर दीजिएगा, क्योंकि दो पाए के दो पाए थे। अब इसमें एक टीस्पून नमक ऐड कर देना है, दो तेज पत्ते, एक प्याज और एक लहसुन की पूरी डली जाएगी। और अब इसमें ऐड करना है एक टेबल स्पून साबुत धनिया। आप चाहें साबुत धनिया और सौंफ की पोटली बनाकर भी डाल सकते हैं। एक टेबल स्पून सौंफ और आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और इसको हमें थोड़ा सा मिक्स कर देना है। और अब इसको हमें लिड से कवर कर लेना है। और देखिए हमने इसमें विसिल नहीं लेनी है, सिर्फ थोड़ा सा प्रेशर आ जाए। प्रेशर आने के बाद हाई फ्लेम पर फ्लेम को हमें स्लो कर देना है। और फोर्टी टू फोर्टी फाइव यानी चालीस से पैंतालीस मिनट आप इसको स्लो फ्लेम पर पकाइएगा, जिससे कि पाए अच्छे से गल जाएंगे। और आप इसको एक दिन पहले ही बॉईल कर कर रख दीजिए रख दीजिएगा, क्योंकि जो होटल वाले भैया हैं उन्होंने बोला एक दिन पहले बॉईल करना है पाए और दूसरे दिन इसको बनाना है। तो हमने पहले ही एक रात एक दिन पहले ही इसको बॉईल कर कर रख दिया था रात को। उसके बाद हमने इसको खोल कर देखा, देखिए पाए अच्छे से गल चुके थे।
45 मिनट में अच्छे से गल जाएंगे लो फ्लेम पर। और ये देखिए अब जो नलियाँ हैं उसका हमने जो रोगन है उसको अलग से निकाल लेना है और जो इसमें बोटियां हैं उनको अलग कर लेना है और जो यखनी है उसको हमें छान लेना है, क्योंकि हमने इसमें खुला धनिया और सौंफ डाला था तो उस छन्नी में डालकर आप छान लीजिएगा, जिससे कि सौंफ धनिया अलग हो जाएगा और जो यखनी है वो अलग हो जाएगी, ठीक है। और ये देखिए, और अब यहाँ पर हमने देखिए ले लेना है एक बोल और इसमें ऐड करना है हमें दो टीस्पून हल्दी पाउडर। थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल है ये paya का, बट टेस्ट इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब यहाँ पर वन फोर्थ कप पानी के साथ हल्दी को मिक्स कर लेंगे, यानी हमें इसका पेस्ट बनाना है। ये देखिए इस तरह से, तो इसको साइड कर देंगे। अब एक दूसरा बोल लेना है हमें और इसमें हमने एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देना है, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और देखिए मिर्च की क्वांटिटी आप जितनी खाना पसंद करते हो, ज़्यादा या कम, जितना तीखा उतना आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब इनको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए इसका भी हमने पेस्ट बना लिया है और इसको भी हम साइड कर देंगे। अब देखिए हमने यहाँ पर एक मिक्सी जार ले लेना है। यहाँ पर हमने तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे और इनको हमने फ्राई कर लिया था, गोल्डन फ्राई। अब ये मिक्सी जार में इसको ऐड कर देना है और थोड़ा सा पानी ऐड करना है और इसका हमने एक फाइन पेस्ट बना लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमने प्याज का पेस्ट बनाकर रेडी कर लिया है, तो इसको साइड कर देंगे। अब यहाँ पर हमने एक बेसिल रखा है, इसमें हमने ऑयल ऐड कर देना है। 150 ग्राम हमने यहाँ पर मस्टर्ड और इन सरसों का ऑयल लिया है। अच्छे से हमने इसको गर्म कर लिया, एकदम धुएंदार गर्म कर लीजिएगा। उसके बाद ऑयल को जो फ्लेम है वो लो कर दीजिएगा। इसका टेम्परेचर है थोड़ा सा हम लो कर लेंगे ऑयल का, क्योंकि हमने इसमें नमक का नमक पानी का छींटा लगाना है, क्योंकि हमने तेल को फाड़ना है। तो यहाँ पर देखिए हमने आधा टीस्पून नमक ऐड किया था थोड़े से पानी के साथ, और इसको हमने बहुत ही केयरफुली इसमें ऐड करना है, डालना है और लिड से इसको कवर कर देना है, ताकि इसमें थोड़ा सा रिस्की है, जलने के चांसेस है, मतलब तो थोड़ा सा कवर कर कर बनाइएगा इस तरह से। अब ऑयल को हमने अच्छे से पका लिया है हाई फ्लेम पर नमक पानी का घोल डालकर। उसके बाद पकाने के बाद यहाँ पर हमने हल्दी जो मिक्स कर कर रखी हुई थी ना पेस्ट, वो ऐड कर देना है और अच्छे से हमने हाई फ्लेम पर हल्दी को पकाना है। बहुत अच्छे से पकाइएगा। ये देखिए इस तरह से भुन जाना चाहिए हल्दी। और जब हल्दी भुन जाए उसके बाद हमने इसमें ऐड कर देना है दो टेबल स्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। सिर्फ लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है, अदरक लहसुन का नहीं करेंगे, अदरक का पेस्ट हम बाद में करेंगे। तो लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद भी उसको अच्छे से हमने भून लेना है। बहुत अच्छे से भूनते जाइए, सभी चीज़ें डालते जाइए। और यहाँ पर जो हमने मिर्ची का पेस्ट बनाकर रखा हुआ था वो ऐड कर देंगे और इसको ऐड करने के बाद भी अच्छे से भूनेंगे।
तो यहाँ पर देखिए मिर्ची का पेस्ट डालने के बाद भी हमने इसको भून लिया है और अब इसमें ऐड करना है एक टेबल स्पून अदरक का पेस्ट। बस सभी चीज़ें डालते जाएंगे और इसको भूनते जाएंगे। इसका टेस्ट जो है वो इसकी जो मसाला है उसकी भुनाई पर डिपेंड करता है कि आप कितना अच्छा इसको भूनेंगे। अब देखिए एक टीस्पून हमने इसमें हल्दी और ऐड कर दे देनी है। वो हमने हल्दी का पेस्ट ऐड किया था, फिर हमने इसको सूखी हल्दी ऐड की है एक टीस्पून। और यहाँ पर हमने जो यखनी है ना, जो इस पायों की यखनी है, वो थोड़ी थोड़ी डालती जानी है और हमें इस मसाले को भूनता जा, भूनते जाना है। तो यखनी का पानी डालते जाइए एक एक चम्मच से और मसाले को बहुत अच्छी तरीके से भूनते जाइए। इसमें कच्चा पानी या सादा पानी नहीं जाएगा, जो यखनी का पायों की यखनी का पानी है वही जाएगा, उसी से हमने इस मसाले को भूनना है। तो हमने इसमें प्याज जो भुने हुए थे वो भी ऐड कर दिए हैं और उसको ऐड करने के बाद भी इसको हमने भून लेना है। और इसमें यखनी का पानी तीन से चार लीटर भरकर, यानी जो इसे हम खाना बनाते हैं ना चम्मच से, वो ऐड किए थे तीन से चार चम्मच, बड़े चम्मच। और अच्छे से मसाले को हमने देखिए भून लिया है, बॉटम पर लगने लगा है, प्याज डालकर भी अच्छे से भून लिया है। तो बहुत अच्छे से मसाला भुन जाना चाहिए। उसके बाद हमने यहाँ पर जो मटन पायो का स्टॉक है वो ऐड कर देना है। ये देखिए हमने पायो का स्टॉक ऐड कर दिया। अब इसमें एक बॉयल आ गया हाई फ्लेम पर, हमने इसको कवर कर दिया था। बॉयल आने के बाद हमने इसमें पाए ऐड करने हैं, उससे पहले नहीं करने हैं। तो हाई फ्लेम पर रख दिया था बॉयल आने के लिए। अब पायो में बॉयल आ चुका है और अब इसमें हमने पाए ऐड कर देने हैं। तो यहाँ पर हम, आप चाहें जो बड़ी बड़ी नलियाँ हैं उनको अलग भी कर सकते हैं या फिर इसी तरह भी ऐड कर सकते हैं, जैसे चाहे वैसे बना सकते हैं। अब अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लेना है। अगर आपको हमारे डिफरेंट स्टाइल पाई की रेसिपी चाहिए, bade ke paye की या फिर मटन पाए की, तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। अब इसको मिक्स कर देना है और इसको लिड से हमें कवर कर देना है और पंद्रह से बीस मिनट हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाना है। तो यहाँ पर देखिए बीस मिनट हो चुके थे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकते हुए। अब इसको हमने खोल कर देख लिया है, क्योंकि हमने इसमें यखनी ही ऐड की है, बाकी कच्चा पानी हमने कोई ऐड नहीं किया, तो इसको बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ बीस से पच्चीस मिनट काफ़ी हैं। तो देखिए इस तरह से हमने इसका शोरबा रखा है। तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए क्योंकि हम इसको तंदूरी रोटी के साथ सर्व करते हैं। अब हमने फ्लेम को बंद कर दिया, आधा टीस्पून गरम मसाला ऐड कर देना है और थोड़ा सा कट किया हुआ हरा धनिया, थोड़ी सी हरी मिर्च ये ऐड कर देनी है। तो बस यहाँ पर हमारे जो विलेज स्टाइल पाए हैं होटल वाले वो बनकर तैयार हो चुके हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप भी इस तरह से मिक्स कर लेंगे। और जब भी आप इस तरह से ट्राई करते हैं और जब आपके जो रेसिपी है परफेक्ट बनती है तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि कैसी बनी है आपकी रेसिपी, आपको कैसी लगी और सभी को पसंद आई कि नहीं आई। तो यहाँ पर हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही डिलीशियस। अब ये ठंडे होने के बाद भी और भी थिक हो जाएगी इसकी ग्रेवी। तो आप इस तरह से इसको रखिए। तो यहाँ पर चलिए सर्व करके दिखाती हूँ मैं।
तो देखिए इसको तोड़ कर दिखाएंगे। इसमें हमने जो नलियों का जो रोगन निकाल कर रखा हुआ था वो ऊपर से डाल देंगे, थोड़ा सा हरी मिर्च हरे धनिया से गार्निश कर देंगे। और यहाँ पर देखिए बहुत अच्छे से गलकर तैयार हुए हैं। तो इस तरह से जब हम गलाकर बनाते हैं तभी अच्छे लगते हैं, क्योंकि ज़्यादा हार्ड जो होते हैं वो नहीं अच्छे लगते। तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और हाँ, मेरी वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलें, ताकि जिसको इस रेसिपी की ज़रूरत है उसको मिल पाए। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।